बीजेपी नेता Rameshwar Chaurasiya ने कहा है कि चर्चा में आने के लिए गिलानी ने मोदी का नाम लिया है।
हुर्रियत नेता सैयद अली शाह गिलानी का दावा है कि उनके दिल्ली प्रवास के दौरान नरेंद्र मोदी द्वारा भेजे गए कश्मीरी पंडित कम्युनिटी के दो लोग उनसे आकर मिले कश्मीरी समस्या पर बातचीत करने के लिए। बीजेपी का क्या रुख है इस पर Rameshwar Chaurasiya जी से बात करते हैं। रामेश्वर जी, सुना आपने पूरी खबर, क्या है इस पर आपका रुख क्या है?
देखो, पहली बात तो मैं आपको बता दूं कि पार्टी ने ऑलरेडी इससे इनकार किया है और पार्टी ने बोला है कि आप प्रमाण दो या इस तरह की भाषा मत बोलो, इस तरह की बातें आप नहीं करें, देश को गुमराह नहीं करें चुनाव के समय में। और जहाँ तक हुर्रियत नेता गिलानी जी का सवाल है, समय समय पर जिस तरह के इनके वक्तव्य आए हैं, जिस तरह की इनकी मंशा रहती है, हम समय समय पर इसके खिलाफ रहे, क्रिटिसाइज़ करते रहे हैं। और जहाँ तक नरेंद्र भाई का नाम है, आज पूरा देश चाहता है कि नरेंद्र भाई प्रधानमंत्री बने, चाहे सिर्फ डेवलपमेंट की बात नहीं है, लोग चाहते हैं हमारी सीमाएं सुरक्षित रहे, आतंकवाद उग्रवाद से मुक्ति मिले। और गिलानी साहब को भी ये पता है कि नरेंद्र मोदी जैसा शख्स आ गया तो इन समस्या का समाधान बड़ी आसानी से हम ढूंढ लेंगे। और क्योंकि हम दुश्मनों से उसी अंदाज में बात करना भी चाहते हैं और दोस्तों के साथ दोस्ती भी निभाना जानते हैं, तो आतंकवाद के खिलाफ हमारा कड़ा रुख है, इससे गिलानी साहब पूरी तरह वाकिफ़ हैं। तो मुझे लगता है कि अब ये एक रिडंडेंट फोर्स हो गए हैं, इसीलिए मुझे लगता है कि अपनी इम्पोर्टेंस बनाए रखने के लिए कोई पार्टियां इनको नहीं पूछ रही है जिस तरह का इनका आचरण रहा है। तो मैं।